नमस्ते गुजरात मा नभू वर्षे ले सवती पहला तो सब गुजरात वाशियों ने नभा वर्षनी अनेक अनेक शुब कामना हूँ गुजरात के मुख्यमंत्री स्री विजयरुपानी जी पंडित निंद्याल उपाइध्याय पेट्रोयम उनिवर्सिटी बार्ड अब गवर्णनस के चैर्मेन स्री मुकेश अमानी जी, स्टैंडिंग कमिटी के चैर्मेन, स्रीमान दी राजगोपालन जी, डिरेक्टर जनरल, प्रोफिसर एश सुन्दर मनोरन जी, फैकल्टी मेंबर्स, पैरेंट्स और मेरे सब युवा साथियों पंडित दिन्दाल उपाध्याय पैट्रोलियम उनिवर्सिटी के आठवे कॉन्वोकेशन के अवसर पर आप सभी को बहुत बहुत बधाई जो साथी आज ग्रेजियेट हो रहे हैं, उनको और उनके माता पिता को भी बहुत बहुत शुबकामना हैं आज देश को आप जैसे इंडस्ट्री रेडी ग्रेजियेट मिल रहे हैं आपको बधाई आपके परिशम के लिए आपने जो इस उनिवर्सिटी में सीखा है उसके लिए और शुबकामना है नेशन बिल्लिंग के जिस बड़े लक्ष को लेकर आज आप यहां से प्रस्थान कर रहे हैं उस नई मंजिल के लिए नए सफर के लिए मुझे विश्वास है कि आप अपने स्कील अपने टैलेंट अपने प्रोफेशनलिजम से आत्म निर्भर भारत की बड़ी ताकत बनके उभरेंगे आज पीडी प्यू में जुड़े पांच अलग-अलग प्रोजेक्ट का भी उद्गाटन और सिलान्यास हुआ है इन नई सुभिधाएं पीडी प्यू को देश के एनर्जी सेक्टर का ही नहीं बलकि प्रोफेशनल एजुकेशन, स्कील डेवलप्मेंट और स्टार्ट अप इकोसिस्टिम का एक एहम सेंटर बनाने वाली है साथियों मैं बहुत सुरुवात काल से इस युनिवर्सिटी के प्रोजेक्ट से जुड़ा रहा हूँ और इसलिए मुझे ये देखकर भहुत खुशी होती है कि आज पीडी प्यू देश नहीं बलकि विश्व मैं भी अपनी एक जगा बना रहा है अपने एक पहचान दर्ज करा रहा है मैं आज यहां चिब्गेस के तोर पर नहीं और कभी मुझे जब गुजरात में गेस शब्दा आता है तो थोड़ा अटपटा लगता है और इसलिए मैं चिब्गेस के तोर पर नहीं बलकि आपके इस महान संकल्प का जो परिवार है उस परिवार के एक सदस्द के तोर पर आपके बीच आया हूँ और मुझे ये देखकर बहुत गर्व होता है कि ये युनिवर्सिटी अपने समय से बहुत आगे चल रही है एक समय था जब लोग सवाल उठाते थे कि इस तरह की उनिवर्सिटी कितना आगे बढ़ पाएगी लेकिन यहाँ के स्टूडन्स ने, फैकल्टी मेंबर्स ने, यहाँ से निकले प्रोफेशनल्स ने अपने कर्तुत्व से इन सारे सवालों के जवाब दे दिये बीते डेड़ दसक में, पीडी प्यू ने पैट्रोलियम सेक्टर के साथ साथ पूरे एनरजी स्पेक्टरम और अन्यक शेत्रों में भी अपना विस्तार किया है और पीडी प्यू की प्रगती देखते हुए, आज मैं गुजरात सरकार को भी अनुरोद करता हूँ कि जब मैं इस काम पर शुरू में सोच रहा था, तब मेरे मन में था कि पैट्रोलियम उनिवर्सिटी क्योंकि गुजरात पैट्रोलियम ख्यूतर में आगे बढ़ना चाहता था लेकिन अब जिस प्रकार से देश और दुनिया की रिक्वार्मेंट है जिस प्रकार से इस उनिवर्सिटी ने अपना रूप लिया है मैं गुजरात सरकार से आगरह करूँगा कि कानून में अगर आवश्यक हो तो परिवर्तन करके इसको सिर्फ पैट्रोलियम उनिवर्सिटी के बजाए अच्छा होगा अब इसको हम एक एनर्जी उनिवर्सिटी के रूप में कनवर्ट करें उसका नाम क्योंकि उसका रूप दायरा बहुत विस्तार होने वाला है और आप लोगों ने इतने कम समय में जो कमाया है जो देश को दिया है शायद एनर्जी उनिवर्सिटी इसका विस्तार बहुत बड़ा लाप करता देश को होगा पेट्रोलियम उनिवर्सिटी कल्पना मेरी ही थी और अज मेरी ही कल्पना का विस्तार करते हुए मैं पेट्रोलियम की जगा पे पूरा एनरजी सेक्टर को इसके साथ जोडने के लिए आपसे आगर करता हूँ आप लोग विचार किजिए अगर ठीक लगता है मेरा सुचा तो उस पर देख किया यहां स्थापित होने जा रहे 45 मेगावोर्ट का सोलर पैनल मेनिफेक्टरिंग प्लांट हो या सेंटर आफ एक्सलेंस ऑन वोटर टेक्नोलोजी देश के लिए पीडियू-प्यू के लार्ज आज आप ऐसे समय में इंडिस्ट्री में कदम रग रहे हैं उनिवर्सिट्री दे निकल करके इंडिस्ट्री की तरफ बढ़ रहे हैं जब पैंडेमिक के चलते पूरी दुनिया के एनर्जी सेक्टर में भी बड़े बड़लाव हो रहे हैं ऐसे में आज भारत में एनर्जी सेक्टर में ग्रोथ की एंटर्प्राइज स्पिरिट की एंप्लोईमेंट की असीम संभावनाए है यानि आप सभी सही समय पर सही सेक्टर में पहुँचे हैं इस दसक में सिर्फ ओइल एंड गैस सेक्टर में ही लाखों करोड रुपिय का निवेश होने वागा है इसलिए आपके लिए रिसर्च से लेकर मैनुफेक्टरिंग तक अवसर ही अवसर ही अवसर है साथियों आज देश अपने कार्बन फूर्ट्प्रिंट की 30 से 35 प्रतिशत तक कम करने का लक्ष लेकर के आगे बढ़ रहा है दुनिया के सामने जब ये बात लेकर के मैं गया दुनिया को अचरत था क्या भारत ये कर सकता है प्रयास ये हैं कि इस दसक में अपनी उर्जा जरूरतों में नेचरल गैस की हिस्सेदारी को हम चार गुना तक बढ़ाएंगे देश की ओईल रिफारिंग केपिसिट को भी आने वाले पांच सहलों में करीब करीब दो गुना करने के लिए काम किया जा रहा है इसमें भी आप सभी के लिए अनेक अनेक संभावना हैं देश की एनर्जी सिकुरिटी से जुड़े स्टार्ट अप एको सिस्टिम को मजबूत करने के लिए भी लगातार काम हो रहा है इस सेक्टर के आप जैसे स्टूरंट्स और प्रोफेशनल्स के लिए एक विशेज फंड भी बनाया गया है अगर आपके पास भी कोई आइडिया हो कोई प्रोड़क्ट हो या कोई कंसेप्ट हो जिसे आप इंकुबेट करना चाहते हैं तो ये फंड आपके लिए एक बहतरीद आउसर भी है एक सरकार की तरफ से तौफ़ा भी है वैसे मुझे एसास है कि आज जब मैं आपसे ये बाते कर रहा हूँ तो थोड़ी चिन्ता भी होगी आप सोच रहोंगे कि कोरोना का समय है पता नहीं कब सब ठीक होगा और इन में से आपके मन में जो चिन्ता आती है वो स्वाभाविक भी है एक ऐसे समय में ग्रेजुएट होना जब पूरी दुनिया इतने बड़े संकट से जूज रही है ये कोई आसान बात नहीं है लेकिन लेकिन याद रखिए आपकी ताकत आपकी ख्षमताएं इन चुनोतियों से भी कहीं ज़्यादा बड़ी है इस विश्वास को गभी खोना मत प्रॉब्लेम्स क्या है इससे ज़्यादा महत्वपुन ये है कि आपका परपज क्या है आपके प्रेफरसिज क्या है और आपका प्लान क्या है और इसलिए ये जरूरी है कि आपके पास एक परपज हो प्रेफरसिज ताय हो और उसके लिए बहुत ही परफेक्ट प्लान भी हो क्योंकि ऐसा नहीं है कि आप अपने जीवन में पहली बार किसी कठिनाई का सामना कर रहे होंगे ऐसा भी नहीं है कि ये चुनोती भी आखरी चुनोती होगी ऐसा नहीं है कि सफल व्यक्तियों के पास समस्याएं नहीं होती लेकिन जो चुनोतीयों को स्विकार करता है जो चुनोतीयों का मुकामला करता है जो चुनोतीयों को हराता है समस्याओं का समधान करता है आखिर जिन्दगी में वो ही सफल होता है कोई भी सफल वेक्ति देख लीजिए हर कोई चुनवतियों से मुकाबला करते ही चल पड़ा है साथ क्यों अगर आप सो वर्स पहले के समय को याद करेंगे और मैं चाहता हूँ कि आज मेरे देश के नवजवान उस कालखन को याद करें सो साल पहले आज हम 2020 में हैं सोच लिजिए 1920 में जो आपकी उमर का था या 1920 में जो आपकी उमर का था आप आज 2020 में उस उमर के हैं 1920 में जो आपकी उमर का था उसके सपने क्या थे 1920 में जो आपकी उमर का था उसका जजबा क्या था उसकी सोच क्या थी जरां सो साल पुरान इतिहासक पर नजर करें याद करेंगे तो 1920 से शुरूआ हुआ समय भारत की आज़ादी के लिए बहुत महत्पपूट रहा वैसे तो आज़ादी की लड़ाई गुलामी के कालखन में कोई साल ऐसा नहीं कोई लाका नहीं कि आज़ादी का जंग लड़ा न गया हो 1857 का जंग स्वातंत्र संग्राम एक विशे स्टनिंग पॉइंट बना लेकिन 1920 से लेकर के 1947 1920 टू 1947 का जो समय था वो बिलकुल ही अलग था हमें इस दोर में इतनी घटनाएं दिती है देश के हर कौने में हर क्षेत्र में हर वर्ग में याने पूरे देश का बच्चा बच्चा हर तपके के व्यक्ति गां हो शैर हो पड़े लिखे हो अनपड़ हो अमीर हो गरीव हो हर कोई आजाजी के जंग का सिपाई बन गया था लोग एक जुट हो गए थे खुद के जीमन के सपनों को लोगों ने आहूत कर दिया था और संकल्प लिया था आजादी का और हमने देखा है कि 1920 तु 1947 तक की जो युवापीडी थी जिन्नों ने अपना सब कुछ दाओ पर लगा दिया था आज कई बार हमे तब की युवापीडी से इर्शा भी होती है कभी मन में होता होगा काश मेरा जन्म भी 1920 और 1947 के कालखन में होता मैं भी देश के लिए बगत्सी बन करके चल पड़ा होता है यह आपके मन में भी होता होगा लेकिन दोस्तों हमें उस समय देश के लिए मरने का मोका नहीं मिला आज हमें देश के लिए जीने का मोका मिला है उस समय के नौजवान भी अपना सब कुछ देश के लिए अर्पित करके सिर्व एक लक्ष के लिए काम कर रहे तो और लक्ष क्या था? एक ही लक्ष था भारत की आजहादी मा भारती को गुलामी की जंजिरों से मुक्त करा रहा और उसमें कई धाराएं थी अलग अलग विचार को लिएक लोग थे लेकिन सब धाराएं एक ही दिशा में चल दही थी और वो दिशा थी मा भारती की आजहादी चाहे मात्मा गांदी का नेत्र तो हो चाहे शुभास बाबु का नेत्र हो चाहे भगत्सी सुक्तेव राजगुरु का नेत्र तो हो चाहे भीर सावरकर का नेत्र तो हो हर कोई धाराएं अलग-अलग होंगी मार्ग अलग होंगे रास्ते अलग होंगे लेकिन मंजिल एक थी माँ भरती आजादी कश्मीर से लेकर के काला पानी तक हर काल को ठीब है हर फांसी के फंदे पर से एक ही आवाज उड़ती थी दिवारे एक ही बातों से गूंती थी फांसी की रसियां एक ही बात से सुजबित होती थी और वो नारा होता था वो संकल्प होता था वो जीवन की सद्धा होती थी माँ भारती के आज़ादी मेरे नवजवान साथियों आज हम उस दौर में नहीं है लेकिन आज भी मात्र भूमी के सेवा का आउसर बैसा ही है अगर उस समय नवजवानों ने अपनी जवानी आजादी के लिए खपाई तो हम आत्म निर्भर भारत के लिए जीना सीख सकते हैं जी करके दिखा सकते हैं आज हमें आत्म निर्भर भारत के लिए खुदी एक आंदोलन बन जाना है एक आंदोलन का सिपाई बनना है एक आंदोलन का नेतुत्व करना है आज हमें आत्म निर्भर भारत के लिए हर हिंदुस्तानी को और खास करके मेरे नौजवान सात्यों आप से मेरी अपेच्छा हैं हमें अपने आप को खपाना है आज का भारत परिवर्तन के एक बड़े दोर से गुजर रपाना है देश के 25 महत्वपुन साल और आपके 25 महत्वपुन वर्ष एक साथ है इन टून है ऐसा सोभाग्य शाहिदिक इश्व को मिलेगा जो आपको मिला है आप देखिए जीवन में वही लोग सफल होते हैं वही लोग कुछ कर दिखाते हैं जिनके जीवन में सेंस अफ रिस्पोंसिबिलिटी का भाव होता है सफलता की सबसे बड़ी शुरुवात उसकी कुंजी सेंस अफ रिस्पॉंसिबिलिटी होती है और कभी बारी किसे आप देखोगे जो विफल होते हैं उनके जीवन की तरफ देखोगे आपके दोस्तों की तरफ देखोगे तो उसका कारण हो उनके मन में हमेशा सेंस अफ रिस्पॉंसिबिल्टी के बजाएं सेंस अफ बर्ड़न इसके ब्रोच के नीचे दबे भी है यार क्या करूँ एक्जाम आ रही है यार क्या करूँ जल्दी जाना हर बार बर्ड़न हर बार बर्ड़न देखिए दोस्तों सेंस अफ रिस्पॉंसि Sense of Opportunity को भी जन्म देता है उसको रास्ते में कभी रुकावाटे नहीं बलकि आउसर ही आउसर दिखते हैं Sense of Responsibility व्यक्ति के Purpose of Life के साथ Tune हो उनके बीच में Contradiction नहीं होना चाहिए उनके बीच में संगर्स नहीं होना चाहिए Sense of Responsibility और Purpose of Life दो ऐसी पट्रियां हैं जिन पर आपके संकल्पों की गाड़ी बहुत तेजी से दोड़ सकती है मेरा आप से आगर है कि अपने भीतर है एक Sense of Responsibility को जरूर बनाए रखिएगा ये Sense of Responsibility देश के लिए हो देश की जरूरतों को पूरा करने के लिए हो आदेश अनेक सेक्टरस में तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है साथियों इच्छाओं के अंबार से संकल्प की शक्ती अप्रमपार होती है करने को बहुत कुछ है देश के लिए पाने को बहुत कुछ है पर आपका संकल्प आपके लक्ष फ्रेग्मेंटेड नहीं होने चाहिए टुकडों में बिखरे पड़े नहीं होने चाहिए आप कभी मेंट के साथ आगे बढ़ेंगे आप खूद में एनर्जी का एक विशाल भंडार भी मैसूस करेंगे आपके भीतर का जो एनर्जी का पूल है वो आपको दोड़ाएगा नईने आडिया देगा नई उचाई पर ले पहुँचाएगा और एक बात को आपको धान बे रखना चाहिए आज हम जो भी है जहां भी पहुँचे है थोड़ा मन को पूछे लेना क्या इसलिए आप पहुँचे है क्या आप अच्छे मार्क्स ले आये थे क्या इसलिए पहुँचे है कि आपके माबाप के पास पैसे बहुत थे कि इसलिए पहुँचे थे कि आपके पास प्रतिवात ही ठीक है इन सारी बातों का योगदान होगा लेकिन अगर ये सोच है तो ये सोच बहुत अधूरी है आज हम जहां भी है जो भी है हमसे ज़्यादा हमारे अगल भगल के लोगों का योगदान है समाज का योगदान है देश का योगदान है देश के गरीब से गरीब का योगदान है तब जाकर मैं आज यहां पहुँशा हूँ कभी कभी हमें इसका एसास ही नहीं होता है आज भी जिस Wikipedia में उसे बनाने में कितने ही मद्दुर भाई बहनों ने अपना परसेना बनाया होगा कितने ही मद्दिमवर गे परिवारों ने अपना टेस्ट दिया होगा तब जांकर के यह university बनी होगी इस university में आपके पढ़ाही होगी है ऐसे कई लोग होंगे जिन्दगी में कुछ कुछ योगदान है, हमें हमेशा यह ऐसास होना चाहिए, कि हम उन लोगों के भी रणी हैं, हम पर उनका भी कर्ज हैं, हमें समाज ने, देश ने, यहां तक पहुंचाया है, इसलिए हमें भी संकर्प लेना होगा, कि हम भी देश को का जो रण हम पर हैं, उस रण को मैं उतानूँगा, मैं उससे समाज को वापिस करूँगा, साथ्यों, मानव जीवन के लिए, गती और प्रगती अधिवार्य हैं, साथ साथ, हमें भावी पीडी के लिए, प्रकृती और परियावरण की रक्षा करना भी, उतना ही आवश्चत है, जैसे, clean energy, उजबल भविश्च की एक आशा है, जैसे, भविश्च के लिए, प्रकृती के लिए, परियावरण के लिए, विकास के लिए, clean energy की बात होती है, वैसे ही, जीवन में भी, दो बातें जरूरी है, मैं आपको उपदेश नहीं दे रहा हूँ, अपने अनुबहों से बता दो, दो बातें बहुत जरूरी है, एक, clean slate, और दूसरा, clean heart, हम अक्सर सुनते हैं, आप भी बोलते होंगे, आप भी सुनते हैं, छोड़ो यार, ये तो ऐसा ही है, छोड़ो यार, कुछ नहीं होगा, अरे यार, अपना क्या है, चलो, adjust कर लो, चलो, चलते चलो, कई बार लोग बोलते हैं, कि देश में ये सब ऐसे ही चलेगा, हमारी हाँ तो ऐसे ही होता रहा है, अए भी यही तो अपने परंपरा है, ऐसे होना है, साथियों, ये सारी बाते हारे हुए मन की बाते हुई है, ये तूटे हुए मन की बाते होती है, एक प्रकार से जिसको जंग लग गया है, ऐसे मस्किस कसी बाते होती है, ये सारी बाते कुछ लोगों के मन मस्तिक में चिपक जाती है वो इसी एफ्रोच के साथ हर काम करते हैं लेकिन आज की जो पीड़ी है 21 सदी का जो युवा है उसको एक क्लीन सेट क्लीन स्लेट के साथ पूरी तरह क्लीन स्लेट के साथ आगे बढ़ना चाहिए कुछ लोगों के मन में ये जो पत्थर की लकीर बढ़ी हुई है कि कुछ बदलेगा नहीं उस लकीर को क्लीन करना होगा इसलिए क्लीन सेट उसी प्रकार से क्लीन हार्थ इसका आर्थ मुझे नहीं समझाना पड़ेगा क्लीन हार्थ का मटलबी है साफ नियत साथियों जब आप प्रीकंसिव नौसन के साथ आगे बढ़ते हैं तो किसी भी नई चीज के लिए दरवाजे आप खुद ही बंद कर देते हैं साथियों अभी से 20 साल पहले का समय था जब मैं पहली बार गुझरात का मुख्यमंत्री बना था अनेक चुनोतियां थी अनेक स्तर पर काम हो रहा था अब मैं नया नया मुख्यमंत्री बना मैं पहले दिल्नी में रहता था अचानक मुझे गुझरात आना पड़ा मेरे पास रहने के लिए तो कोई जगा नहीं थी तो गांधिनगर के सरकेट आउस में मैं जे मैं एक कमरा बुक कर लिया अभी शपत होना बागी था लेकिन तैय हो चुगा था अब मैं मुख्यमंत्री बनने जा रहा हूं तो स्वाबा भी कहें लोग गुल दस्ते ले करके आ जाते हैं मिल जाते हैं लोग मिलने आते थे लेकिन जो भी आते थे वो बातचीत में अक्सर मुझे ये कहते थे कि मोधी जी अब आप मुख्यमंत्री बन रहे हैं एक काम जरूर कीजिए करीब करीब 17-80 प्रतिशन लोग यही बताए क्या कहते थे आपको भी सुनकर क्या सचरे होगा वो कहते थे कि मोधी जी कुछ भी कीजिए कम से कम शाम को खाना खाते समय बिजली मिले इतना तो करिए मैं कहता हूँ 2001 में जब मैं मुख्यमंत्री बना तब गुजरात के लोग मुझे मिलते थे यही कहते थे साब कम से कम शाम को खाना खाते समय बिजली मिले ऐसा कुछ करो न इससे आप सोच सकते हैं कि बिजली की क्या हालत थी उसमाई और मैं भी जिस तरह के परिवार से आता हूँ मुझे भी ये पता अच्छी तरह पता था कि बिजली का होना और नहोना कितना महत्वर रखता है मैंने सोचा कि भई लोकों की समस्या का कोई पर्मनेंट सॉलूशन है क्या है और मैं अपसरों से बात कर रहा हूं था चर्चाएं कर रहा है लेकिन वही अरे भई यह तो ऐसे ही है हमारे पास बिजली जीतनी है तो हम ऐसे ही कर सकते हैं जब ज्यादा बिजली पैता करेंगे त स्थीतियों को देखते हुए मैंने कहां यह काम कर सकते हैं क्या है जो एग्रिकल्चर फीडर है वो और जो डॉमेस्टिक फीडर है कि हम दोनों को अलग कर सकते हैं क्या है एग्रिकल्चर क्योंकि लोग यह कैसी हवा बना के बैठे थे किसा आप फिती कि मैं बिजली का चोर होता है डिकना होता है भाती भाती के बाते मैं सुनता था अब मैं बेसे नया था तो मुझे हर बात थोड़ा समझाने में भी दिक्कत भी रहती थी क्योंगी यह बड़े बड़े बाबु लोग बात समझे गें कि नहीं समझेंगे और मैं कहता था बैद ये दो persid अलग करें तो कैसा कोई सहमत नहीं हुआ है क्योंकि प्रीक कंसीवर्ड नोशन था यह नहीं हो सकता है कुछ लोगों ने मुओपे भी काय दिया एक çaब, लिए नहीं थे इंप्योसिबल है किस ने आर्थिक स्थिती नहीं है किसी ने कहाँ बिजली नहीं है किसी ने काई एक भ्यवस्ता कैसे अब चलता रहा है आप हैरान हो जाएंगे इसके लिए जो फाइले चली वो फाइलों का मुझे लगता है वज़न भी पांच साथ दस किरो तक साथ पहुंच गया होगा और हर बार हर अपसर नेगिटिव लिखता था हर कोई अब मैं लगा रहा था कि यह कुछ करना है मुझे इसके बाद मैंने एक उत्तर गुज़ात में एक सोसाइटी थी जिनके साथ 45 गाउं जुड़े थे उनको बुलाया मैं नहीं कहां भी एक मेरा इस सपना है कि आप कर सकते हैं क्या है तूनका साब में को सोच लिजी जी मैंने को एंजिनियर बगेर के मदर लीजी मेरी इचनी इच्छाएं के 45 कामों में जो भीजली जाती है वहां मैं अग्रिकल्चर और डॉमेस्टिक को फिडर अलग करना चाहता हूं तू दुबारा आए उन्होंने कहां साब हमें कोई मदद की चायूत नहीं हमें 10 करोड रुप्या इसमें खर्च करने के भारत सर्कार गुजरात सरकार हमें को जड़ा आग्रह से किया वह जड़ा करिये इस काम को और उन 45 गाउं में डोमेस्टिक फिडर और अग्रिकल्चर फिडर को अलग किया परनामी आया कि खेती में जितना समय बीजली देनी ती देते थे वह अलग टाइम था घरों में 24 गंटे बीजली पहुंच लेगी और कि मैंने एजुकेशन युवर्सिटियों की मदद से थोड़ा नवजवानों को भेज करके उसका जड़ा थर्ड पार्टी एसस्मेंट करवा है आप हैरान हो जाएंगे जो इस गुजरात में रात को खाने समय बिजली मिलना भी मुश्किल था 24 गंटे बिजली मिली लिकिए इसके साब एक एकनोमी शुरू हुई टेलर भी अपना जो सुइंग मसीन था उसको आप पैर से नहीं इलेक्टिक मसीन से चलाने लगा दोबी भी इलेक्टिक इस्तिवप्यों करने लगा कीचन में भी बहुत सारे इलेक्टिक चीज़ आने लग गई लोग एसी खरीदने लगे पंखा खरीदने लगे टीवी खर अला शुरू हो गया सरकार के इंकम में भी बढ़ोतरी हुई इस प्रयोग ने हमारे सभी उस समय के अपसरों के दिमाग को बद्रा आखिरकर निर्णय हुआ कि रास्ता सही है और पूरे गुजरात में एक हजार दिन का कारकम बनाया एक हजार दिन में एग्रिकल्चर फीड और डोमेस्टिक फीडर अलग किये जाएंगे और एक हजार दिन के भीतर भीतर सारे गुजरात में चौबीस घंटे घरों में बिजली पहुँचना आव संबव हुआ अगर मैंने वो प्री कंसीव नोशन को पकड़ा होता तो यह नहीं होता क्लीन सेट स्लेट था मेरा नए सीरे से मैं सोचता था और उसी का परणाम हुआ साथियों एक बात मान के चलिए रिस्रिक्शन दू नॉट मेंटर यॉर रिस्पोंस मेंटर्स मैं आपको एक और उदहन देता हूं यह मैं को अपनी वावाई करने के लिए नहीं कह रहा हूं लेकिन कभी ध्यान में आता है कि हम किस प्रकार से बड़ा उला सकते गुजरात पहला राज्य था जिसने अपने स्तर पर सोलार पॉली से बढ़ाई थी तब यह बात आई थी कि सोलार बिजली की कीमत प्रती यूनीट बारात तेरा रुपया तक जाएगी यह कीमत उस समय के हिसाब से बहुत कम थी क्योंकि थर्मल की जो बिजली थी वो 2,5,3 रुपय तक मिल जाती थी वही बिजली अगर 13 रुपया अब आप जानते हैं आज कल जिस प्रकार से होहला करने की फैशन है हर चीज में नुक्स निकालने की फैशन है वो समय तो और मेरे लिए तो बड़ी परेशानिया रहती थी अब मे लेकिन साथियों मेरे सामने एक ऐसा पल था कि मुझे मेरी प्रतिश्चा की चिंता करनी कि मेरे भावी पीड़ी की चिंता करना मुझे मालूम था कि ये स्प्रकार के निर्णे की मिडिया में बहुत धुलाई होगी भाती-भाती की करप्शन के आरोप लगेंगे बहुत कुछ होगा लेकिन मैं clean heart था मैं genuinely मानता था कि हमें कुछ तो कुछ तो lifestyle बदलने के लिए करना पड़ेगा आखिर कर हमने फैसला लिया solar energy के तरफ जाने का फैसला लिया और हमने इमानदारी के साथ ये निर्णे किया उजवल भविश के लिए किया एक वीजन के साथ किया गुजरात में solar plant की शुरुवात हुई बहुत बड़ी मात्रा में हुई लेकि उसी समय जब गुजरात ने policy बड़ाई तो बाहुत सरकार ने भी full stop कॉमा के साथ वही policy उसमय बड़ाई जब मैं गुजरात का मुख्यमेंटरी थी आपको मालूम है वहाँ दिली में किसकी सरकार थी उन्होंने बनाई लेकिन उन्होंने क्या किया उन्होंने 18-19 रुप्या दामताई किया अब हमारे अफसर आये बोले साथ ये हम 12-13 देंगे ये 18-19 देंगे तो हमारे यह कौन आएगा मैंने का बिलकुल नहीं मैं 12-13 पर ही टिका रहूंगा 18-19 की मैं देना क्यों तयार नहीं हूँ लेकिन हम डेवलक्मेंट के लिए एक ऐसा इको सिस्टिम देंगे ट्रांसपरंसी देंगे स्पीड करेंगे दुनिया हमारी हाँ आएगी एक अच्छे गवर्ननस के मॉडल के साथ आगे बढ़ेंगे और दोस्तों आज देख रहे हैं आप कि गुजरात ने जो सोलार का इनिसिटिव लिया आज गुजरात सोलार पावर जनरेशन में कहां पहुंचा है वो आपके समने साक्षी है और आप स्वेम युनिवर्सिटी आज एक काम को आगे बढ़ाने के लिए आगे आये हैं जो बारा तेरा रुपिय से शुरू हुआ था वो पूरे देश में सोलार एक मुमेंट बन गया और यहां आने के बात तो मैंने इंट्रनेश्टल सोलार एलाइंस आइसा एक ऐसी संस्था का निर्मान किया है जिसमें दुनिया के गरीब 80-85 देश उसके मेंबर बन गए हैं और पूरे दुनिया में मुमेंट का कारण बन गए हैं लेकिन यह कन्विक्षन क्लीन हार्ड के साथ कन्विक्षन उसका यह परणाम है कि आज हिंदुस्तान सोलार के अंदर बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है आज प्रती यूनिट कीमत 12-13 से कम होकर के 2 रूपिय से भी कम पहुच गई है आज देश की भी एक प्रमुक प्रात्मिक्ता सोलर पावर बन गया है और हमने 2022 तक 175 गीगावर्ट रिन्यूबल एनर्जी के लिए निर्णे संकल पर किया हुआ है और मुझे विश्वास है कि हम 2022 के पहले इसको पूरा करनेंगे और 2030 तक रिन्यूबल एनर्जी का हमारा लक्ष है 450 गीगावर्ट बहुत बड़ा लक्ष है ये भी समय से पहला पूरा होगा ये मेरा विश्वास है ये विश्वास आपको हमेशा काम आएगा साथियों बड़लाव चाहे खुद में करना हो या दुनिया में करना हो बड़लाव कभी एक दिन एक हफते या एक साल में नहीं होता बड़लाव के लिए थोड़ा ही प्रयास लेकिन थोड़ा थोड़ा निरंतर प्रयास लगातार सस्टेन हमें हर दिन करता पड़ता है नियमित होकर किये गए छोटे-छोटे काम बहुत बड़े बड़लाव लाते हैं अब जैसे कि आप अगर हर दिन कम से कम 20 मिनिट कुछ नया पड़ने के या सिखने के आदर डाल सकते हैं इसी तरह आप ये भी सोच सकते हैं कि क्यों न हर दिन 20 मिनिट कुछ नया सिखने के लिए डेडिकेट किये जाएं एक दिन में अगर आप देखोगे तो एक केवल 20 मिनिट की ही बात होगी लेकिन यही 20 मिनिट एक साल में 120 गंटे बराबर हो जाएंगे यह 120 गंटों का प्रयास आपके भीतर कितना बड़ा बडलाव कर देगा यह महसूस करके आप खुद भी हरान हो जाएंगे साथियों आपने क्रिकेट में भी देखा होगा जब किसी टीम को बहुत बड़ा टारगेट चेज करना होता है तो वो यह नहीं सोती कि उसे टोटल कितने रन बनाने है बैस्टमेन यह सोते हैं कि उससे हर ओवर में कितने रन बनाने चाहिए यही मंत्र फाइनांशल प्लानिंग में भी बहुत लोग लेकर चलते हैं हर महिने 5000 रुपय जमा करते हैं और दो साल में एक लाग से ज़्यादा रुपय इखटा कर हो जाता है इसी तरह से सतत प्रयास सस्टेन एफर्स आपके अंदर वो कपेबिलिटी बिल्ड कर देते हैं जिसका असर शौट टम में तो नहीं दिखता लेकिन लॉंग रन में ये बहुत बड़ी आपकी अमानत बन जाता है बहुत बड़ी शक्ती बन जाता है राष्टी अतर पर जब देश भी ऐसे ही सस्टेन एफर्स के साथ जलता है तो उसके भी ऐसे ही प्रणाब होते है उधान के तौर पर स्वच्छ भारत अभ्यान को ही लीजिए हम सफाई के बारे में केवल गांधी जन्ती पर केवल ऑक्टोबर में ही नहीं होते लेकिन हम हर दिन इसके लिए प्रयास करते हैं मैंने भी 2014 से लेकर 2019 के बीच लगब मन की बात में हर कारकम में सफाई को लेकर लगाता देश्वास्यों से चर्चा की है बात्चीत की है उनसे आगर भी किया है हर बार अलग अलग स्भुद्धो पर बात थोड़ी थोड़ी बात होती रही लेकिन लाखो करोर लोगों के छोटे-छोटे प्रयासों से स्वच भारत एक जनांदोलन मन गया सस्टेन एफट्स का यही प्रभाव होता है ऐसे ही प्रणाम आते हैं साथियों 21 विसदी में दुनिया की आशाएं और अपेक्षाएं भारत से हैं और भारत की आशाएं और अपेक्षाएं आपके साथ जुड़ी है मैं फिर कहता हूँ आपके साथ जुड़ी है हमें तेज गती से चलना ही होगा आगे बढ़ना ही होगा पंडित दिंदाल उपातेजी ने अंतोदय का विजन दिया नेशन फर्स की जिन से धानतों को लेकर वो चले हमें मिलकर उन्हें और मजबूत करना है हमारा हर काम राष्ट के काम हो इसी भावना के साथ हमें आगे बढ़ना है मैं एक बार फिर आप सभी को बहुत बहुत बढ़ाई और उजवल भविश के लिए अनेक अनेक शुप कामनाई देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद आउजो